Hello students, welcome back. अम्वमने पॉटूतले performance of contract तो यह पुटेबा हमें Section 45 Devolution of Joint Rfact Say performance of contract रहू, यह Section 45 राज़ची Indian contract रहू Devolution of Joint R 후보 को जो एले आमें कोणού बूचिवा Devolution of joint Rfact को जट्थे बोटे कुणसी promise हर किछे भी promise Two or more person को jointly करी थे वो तो इन दाट केस अमें तो कोईबा डिवोलूशन ओफ जॉइंट राइड और ये केस रहे हुए कॉरना सब्भू प्रोमिजी मने पर्फॉमंस पाइं जॉइंटली क्लेम कोरिवें और जहां भी इन केस तांक भी तो कही भी जदी कही भी प्रोमिजी जदी मरी गोला तो इन दाट केस तांक लीगल रप्रिजन जवी जहां भी शर्वाराईग जे थी भी प्रोमिजी तीवे सानवें blanc रिचे कि पर्फॉमंस पाइं पाइंट कोरिवे तो इन था फ़ भी निदी devolution of joint right को या मैं आपूची पा when person has made a promise to two or more persons two or more person jointly the rule is called devolution of joint right आप जेते भी promise जी रोले all promises must jointly claim the performance सब्बोब प्रोमिजी मने मिसी की jointly claim करी बादर कर performance पाई आप तांका फित जी कही भी मुरी गला if any of them dies their representative okay मने जो लोकटा मुरी ला तार रेप्रेजेंटेटिव आप जो मने surviving joint promise थी थी भी से मने मिसी की claim करी बादर करी परफोमिजी मुरी गले ताल इन दाट केस तांका जी भी legal representative थी भी से मने jointly okay से मने भी jointly मिसी की करी परफोमंस में किठेटा कंसिट्रेशन ने थी ला 5000 रपीज रो और सेटा को से दे थी थी ला कहा कू S कू अउ N कू अउँ promise भी करते ला जो से रीपे करदबा अउने आर कंसिट्रेशन ने थी ला S आउ N थारू आउ कोहित ला इंट्रेश्ट सही तो से फेरस्त करदबा बट S मोरी गला तो S जेहतु मोरी गला एपर राइट कहा पर आशची ना जेहतु S मोरी जाईची तो S रो भी रेप्रेजेंटेटिव गला आउ N N तरह जेहतु से अउने शर्वाइबिंग होची तो S रो रेप्रेजेंटेटिव आउ N सिमने मिसिकरी परफोर्मन्स क्लेम करिवे आर थारू इन केस N रो भी डेथ ही गला तो इन दाट केस S आउ N S रो रेप्रेजेंटेटिव जोईंटली मिसिकरी क्लेम करिवे परफोर्मन्स पाहिए आर थारू तो जो गी कॉंट्राक्ट इसा बर जो कॉंट्राक्ट दिया रही ही था तरह परफोर्मन्स रो टाइम आउ प्लेस के तरह ला ही थारू फर्स्ट कूची कॉंट्राक्ट इसा बर कर परफोर्मन्स पाहिए तो गला ही था डिट्राइम आउ प्लेस के जोबी अगला आगरेमेंट करते ही था यह다 ही था पाहिए था आपमाहिए जो रूल अचिक ज़ ताइम हो प्लेस कौन हबा दरकार परफोर्मेंस पहीं तब को आमें डीटेल लेवे बूजी ज़िवा तो सेटा हो ची फर्स्ट चा सेक्शन फॉर्टिफाइब प्रफोर्मेंस अबरे प्रफोर्म टाइम सेक्शन सीह सिवर सैबकी किलाल कुछेट परफोर्म प्रफोर्मेंस और भीजिवा सेत्तिक समय सिमा भीतरे जो जिनसरा अबशक्ता पड़ुत वाँ सटा मिलुत वाद अरका है तो सेटकों आमें कोई बार रीजनेबल टाइम जो जिमति आमें बहुत इजीली जोती बुझी पाईबहा आमरों उडियारा कथा एचि बहागरों को जोटी सुन्दारों ठीक सेबागरों डाईबलें देज ताम्र जोटी न वह करेगी बहागरों सोजीज़ब पुरे ताम्रों जोटी कऊरचों So, it depends upon the circumstances of the case. Reasonable time कोले हमें बुजी बाइ, circumstances of the case and the use of trade and intention of the parties at the time of entering into the contract. That will be termed as reasonable time. Okay. Example को असी बाइ, better बुजी बाइबा, supply of order of goods by a bookseller to the publisher given in 5th July should be performed within 4 to 5 days. So, it being the time for the demand of goods. So, the publisher need to perform the promise within a reasonable time. Okay. But a bookseller को order मेरेच. Okay. Publisher पाइए, इसा तो 5th July रे, आस्ता हले से डा, केते दिन भी तरे से bookseller से प्रड़क्ता त्यारी कर देथी बादर कर, तो सेटा को within 4 to 5 days भी तरे ही थी बादर कर. ते भी ही से goods रा डिमांटा रहिबो. So, Publisher एक कामटा को within 4 to 5 days भी तरे complete कर देथी बादर कर. That means 4 to 5 days is the reasonable time period. Okay. Time and place for performance or promise where time is specified and no application is to be made. Section 47 कोची. Time specified अच्छी हाँ, कोण से application चेरी है नहीं? So, in that case हमें कौण कोई बादर. So, when a promise is to be performed on a certain day, the promisor may perform it at any time. During the usual hour of business or such day and at the place at which the promise ought to be performed. ता मने date मेंशन अच्छी, time मेंशन नहीं. So, in that case हमें कौण करिवा? In that case हमें बुझिवा, जो डेट मेंशन अच्छी मने, जो तबी usual business hours under आसुत भोजो समय सिमा टा थीबो, से ही समय सिमा भी तरे promise कु फुल्फिल करिवा, जार करिवा promise कु परफॉर्म करिया कु परिवा. इल्स्टरेशन कु जिवा? A. promises to deliver goods at B. जारावावस on the 1st January. On that day A. brings the goods to B. जारावस but after the usual hour for closing it and they are not received. A. has not performed his promise, yes. So, A. promise करिवा, B. जारावावस रे goods डेलिवार करिवा 1st January रे. छी करिवा? आउसे दिन अभी से आसिला, but office hour सुरी बापरे. जो usual business hour थाए. So, business hour रो close हबापरे, जारावस रे डेलिवार करिवार करिवार ची goods. जानो goods रिसीब है पाई रेनी, because कही अवेलेबल ना थिले? So, in this case, A. तराव promise साभरे perform करिवार नाहीं. So, A. has not performed his promise. Then, application for performance on certain day to be at proper time and place, section 48. So, perform अभी जो करिवा जो भी day mentioned थिबा, जो भी proper time, place थिबा mention. So, सेटा कोबले बाबरे हम अपलाए करिवा. So, section 48 कोची, when a promise is to be performed on a certain day and promiseer has not undertaken to perform it without application by the promisee. In that case, it is the duty of the promisee to apply for performance at a proper place and within the usual hour of business. तो मने promise साभरे जो भी performer, जो भी perform करिवार थिबा, तो सेटा प्रोमिजर कोण से perform करिवार ने? Okay, जैंती प्रोमिजी कोईतला सेही सबरस ये apply सेगड़ा को कोला ना है, ताले इन दाट के समें कोण बुझिवा? कोचे टाब प्रोमिजीरो डिवटी, जैसे प्रोपर प्लेस आओ, यूजिली बिजनेस सावर अंडर रे, बिजनेस सावर भीतर रे ही आगवा जोने दाब प्रोमिजर को, जै तम्हें ए टाइम रे तम्हरों जाहाँ भी कॉन्टार्ट आमा भीतर है, जला सेटार प्रोम कर को ऑलाशे कोसी कौना सेटार्ट आमा जोनेसा कालाल सेटार्ट आयोगे, जैसे मझा एक प्रोमिजरा ऑसेड़ now ने में क्लिणा भीतर आहिरों परोम करी बार अच्छी ही प्रोमिजर आप्रोमिजरो में कौनकेंज़ृविसै कोना सी प्रोमिजराए पिक्षेद हैं है एक प्रामिसי संसी kepर फिक्सट करिणाहिं प्लेस्ट वर प्रफॉमांस . नहीं प्रामिसी संसस्य द्यूति लुटराल। प्रमिस जी कुँ जै बही तम्हें गोटे आमको रिजनेवल प्लेस को हो जो जगर हमेज जाई करी गूर्स डेलिवर करीवू की जोग भी आमको भी तुरे कॉंट्रेक्ट इकला से कॉंट्रेक्टा को परफॉर्म करीवू ऑके असे जगर ही प्रोमिस टा परफॉर्म करा जो Okay, example को ऐसे जिवा, so A undertake to deliver thousand months of jod to B on a fixed day. A must apply to B to appoint a reasonable place for the purpose of receiving it and must deliver it to him at such place. So A or B बितरे जोद आंकर contract हीतला, सही हिसाब रे, सही कोई बिले जचे 1000 months of jod देवों. Okay, A, B कु 1000 months of jod देवों. तो एकेस रे, B कु कु आजाए जिला, जे A भी application देवी इची B कु आपकोण जोड जागरे, आमें deliver करीबू ए गूट्स कु आपकोण आमको जोणाए जियांतू. Okay, so सही हिसाब रे, सही जाएकरी सही गूट्स कु सही देलिवोर करेबू. Then, performance in manner or at time prescribed or sanctioned by a promisee, section 50. So, as per section 50, कोची, जोबी प्रोमिजर परफॉमंस अबर, सही मनर, सही ताम इसबर हबू, जोटा प्रोमिजी प्रिसकरीब करेबू. Okay, so section 40 states that, the performance of any promise may be made in any manner or any time which the promisee prescribes. Thus, promisee need to perform his promise as sanctioned or prescribed by promisee. सेक्शन फिप्टी कोई दला जे जो प्रोमीजर जो पफोर्म करीवा कॉंट्रेक्ट को सेटार सेई टाइम आउ सेई मैनर को करीवा जमीती प्रोमीजी कोई जिवा त्यनों प्रोमीजर सेई बढ़या काम करीवा जमीती प्रोमीजी कोई आउ सेथिले कि प्रोमीजी को भी शै to send him a note for Rs.100 by post. The debt is discharged as soon as we put into the post a letter containing the note duly addressed to A. अ कहूँ चीज मुँ तम को पोई सा रीपे करी भी तो सेटा तम्हें पोस्ट रे पठे जियो मत्या अडर बोड़या केश मत्या पोस्ट रे तम्हें सवाटों का दे जियो अगे डेप्ट जोटा मने ए जो कही थिला बी कुँ अब बी तको जो रीपे करूँछी सेटा बरे कोला तम्हें आज सुन आज बी जिमति की पोस्ट जरियारे सेंड कर दला एक को जिमति ये तको कही थिला तहले सेतारा कॉन्ट्राक को पफोर्म कर दला करनों जो मेलरे प्रोमिजी को हीब सही हिसाब रे प्रोमिजर सही बड़या उए रे प्रोम करीब कुट्राक्ट then performance of reciprocal promises yes the reciprocal promises होतो बता हल तकवा में केमति perform करीब section 2 subsection F रे कोह जोची that it is promise in exchange of a promise reciprocal promise रमें कोहले बुची बा it is a promise in exchange of a promise promise बदलरे promise तेन तको कह जाची reciprocal promise आओ एबुलया के एसरे कौन वेल एबुलया के एसरे दू इटा जाको पाठी परस पर रहा प्रमिजी भी प्रमिजर भी, okay? In this case, each party in a contract is a promiseer as well as a promisee. Example, Deepti and Deepak promises to marry each other. So, Deepti promise is a consideration for Deepak and vice versa, okay? So, Deepti, Deepak भी तर जो भी तंकर रहा प्रमिजर भी तंकर भुलया के एसरे, they are promising to marry each other. So, in that case, Deepti promise is a consideration for Deepak and Deepak's promise is also a consideration for Deepak. Then, promiseer not bound to perform unless reciprocal promise ready and willing to perform. Eta koji, section 51. Tam manne, do bhi promise ta hai, promiseer separate unto kari bani, je separate unto promise ni nije reciprocal promise ku pura kariya ko ready na hai chi. Aao, ichha na kari chi. So, promise ku pura kariya pein. So, section 55-51 say a koji. So, when a contract consists of reciprocal promises to be simultaneously performed, no promiseer need perform his promise unless the promise is ready and willing to perform his reciprocal promise. So, mutual and concurrent reciprocal promises must be performed simultaneously. Example, best example of it is all cash sales. Okay, so reciprocal promise ra a me jodhi kohi baas. So, the best example, the two-three reciprocal promise si paaii promise hi ready thi ba willing to perform thi ba that is our all cash sales. Or all cash sales, jathe bhi cash sales rohi baas yeh gudha ka hi yathre cover a hi jauji. Okay, aao reciprocal promise ra a me jodhi kohi baas yodha mutual bhi aao concurrent bhi. Okay, aao se gudha ko sabu baas simultaneously perform hawa dhaar kaya. Manne, ame kohi baari ba jimti yeh case re cash sale ra jodhi ame kohi ba ame jimti kichhi bhi cash ra jodhi jinsa khanu chandhi. On the very spot, ame kohi baas jinsa bhi chandhi cash dou chandhi jinsa anu chandhi. Pas yoye jinsa bhi kuchhi ame cash dou chandhi. E bhaala case, akko ame kohi baas reciprocal promise. Then, order of performance of reciprocal promises section 52. Section 52 paaii kohu chi? So, order of performance of reciprocal promises section 52 paaii kodhi where order in which reciprocal promises are to be performed is expressly fixed by the contract they shall be performed in that order and where the order is not expressly fixed by the contract they shall be performed in that order which the nature of the transaction require. Okay? So, jodhi kohonosi emitiya promise 12 order aagwa contract karth liha bhi lhe kohu ra fix ijajich bho, express ijajich bho, taha hale jimti kwaari yajich bho, say hisa bhi kora ji bho. But, jodhi in case expressly fixed he is not thi bho, taha hale se volia order kohu ame transaction requirement hisa bhi perform kori bha. इलस्ट्रेशन को शिवा A and B contract that A shall build a house for B at a fixed price A is promised to build the house must be performed before A is promised to pay for it Okay, so A, B भी भी तरे contract है जिए A, B पाइं गोट a fixed price ज़े घरते त्यारी कर दबा आउ A से promise हिसाब रे आगे तको घरते त्यारी कर याग पोड़ी हो आउ ताप पोड़ी ज़े प्रोमिस कोची पेमें पाइं से पेमें दबा The liability of party preventing event on which the contract is to take place section 53 कुची sometime one party to a reciprocal promise prevent the other party from performing his promise In such a case, the contract become voidable at the option of the party who is so prevented So moreover, the parties are prevented may also recover compensation from the other party for any loss suffered due to non-performance of contract जहे तो हमें reciprocal promise पाड़ुचे In case केते वेले भी, जदी कोणो से भी one party reciprocal promise करी बारू निजो को रोक किला, निजो को प्रिवेंट कला से भली केस रे हबा कोनो ना से भली केस रे अधर पाटी पाखर रे अच्छी अप्शन्स ये चाही ले से कॉंट्राक्ट को वोडबल करी पारीबो बाट इनकेस से मिती भॉडबल कला बट ता पूरपूरु ताको जदी कीची benefit मिले चीबो ताहले से भले contract रू जहा benefit पाई चीबो तारो compensation recover करीबो बाट compensation जदी ताको कीची financial losses भी है चीबो बिकाज अने non-performance of contract कला ताले इन दाट केस compensation से आदाय करी पारीबो ताहले से लुड़िशन को मैसे जवा A and B contracted that B shall execute certain work for A for a thousand rupees B is ready and willing to execute the work accordingly but A prevent him from doing so the contract is wordable at the option of B and if he elect to resign it he is entitled to recover from A compensation for any loss which he has incurred by its non-performance तामने A or B वितला contract आटेजी आओ B को किछीटा contract जमती करा तेजी से ही सब रहे A पाहिं कामकोरियों पारीबो 1000 rupees रहे ओके B ready अची कामकोरियों पाहिं and A किंतु से कामकोरियों ताको रोखी ला ताले ये भड़ी केस रे B पाकर option अची CA ये contract को voidable करेए पारीबो cancel करेए पारीबो बट जग्दी से सेंथी कोला ताले A थरूस ये रिकवर करेए पारीबो कंपेंसेशन काहिं की ना जेहतु A सटाको ताले A ताक B को कामकोरियों रोखी ला non-performance अला तानू लॉस डेफिनाटली भी रोही ची ताले A थरूस ये पारीबो ताले पारीबो ताले पारीबो ताले पारीबो effect of default as to that promise which should be first performed in contrast consisting of reciprocal promises section 54 section 54 when a contract consists of reciprocal promises such that one of them cannot be performed till the other has been performed and the promise of the promisee last mentioned failed to perform it such promises cannot claim the performance of the reciprocal promises and must make compensation to the other party to the contract for any laws which such other party may sustain by the non-performance of the contract तो किछी भी हमती contract reciprocal promises सची आउ जोने party performance कोरी परनी promise को perform कोरी पारू नी but other party perform कोरी देची okay सब्बहली केसर आम करी भाकाने सब्बहली केसर प्रोमिजर आउ ख्लेम कोरी पारू नी reciprocal promise को fulfill कोरी पारू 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 येस जो promise ना fulfill है थी भाू तारो compensation दो बाको पारू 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 बो okay illustration a promises b to sell him 100 bales of cotton to be delivered next day and b promises a to pay for them within a month a does not deliver according to his promise b promise to pay a need not be performed and may must a must make compensation okay so a b b contract हितला a promise करतला b ko 1100 bales of cotton next day b promise within one month within one month but a deliver goods b b जहे तू a deliver कोला नी तेनू b b payment कोला नही but b जो requirement थिला cotton रो तोन से केस रे b चाहे वा जो दी a को a को कही पारिवा भाही मते compensation दिया because तम पाहे मोरो loss है जी time as essence of the contract section 55 yes for every contract time is an very important essence प्रत्यक्ती contract पाहे time बहुत थी valuable so time as the essence of contract means that time is an essential element and the concerned party must perform their respective promises within the specified time yes evidence आमें से यहीं बडू छे जहाँ भी contract है थी वो ताको आमको reasonable time period भी तरे पुरा करी बार अच्छी perform करी बार अच्छी तो दी reasonable time period भी तरे शड़ा पुरा हो नी in that case definitely से बडी contract आमें चाहिले जह जो भी party रो loss होत भी due to non-performance से claim करी पारी भी compensation भाहे अबले दो contract is not avoidable the promise is entitled to claim compensation for any loss suffered by him due to non-performance okay effect of acceptance of performance at time other than that agreed open yes मने जो time to fix इतला performance पाहिन जदी से भली time रे accept नहे ला ताहाले से बुरतार कोन outcome हबो सो इभली केसरे आमें मन रखिवा इभली केसरे contract आवाइड़ प्रमीजी पाहर अच्छी option चाहिले से बुरी contract को avoid कोरी पारी भाह but if the promise you accept yes time period बिती साहिले नी still promise you accept करुछी then if the promise you accept the performance beyond the specified time in that case he cannot claim compensation for non-performance unless he had given a notice for compensation at the time of acceptance section 57 reciprocal promises to do things legal and also things other things illegal section 57 so where person reciprocally promise firstly to do certain things which are legal and secondly under specified circumstances to do certain other things which are illegal so the first set of promises is a contract but the second is a void agreement okay reciprocal promise first promise first promise legal but due to certain circumstances second promise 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 illegal ELEGAL i ELEGAL I ELEGAL I ELEGAL बी यूज़स इट अज़ गांबलिंग हाउस हिसल पे रुपीज हिसल पे ए 50,000 रुपीज फर इट ओके तो मैंना फर्स्ट रोर जो फर्स्ट पार्ट रोर जो अमारा कॉंट्राक्ट एड़ा एकदम ठीक ची एगरी अच्छी बी कुसे तार घरा सेल करीवो 10,000 रुपीज है अच्छी गांबलिंग डेफिनेटली एटा अस पर लौ एटा उटे क्राइम रेज जिपो सो एटा इलिगल है जिपो सो इन दाट केस एटा सेकंड पार्ट रे एटा वड़ा वाइड अगरीमेंट कुआ जो बट जब की आमरा फर्स्ट पार्ट रेज एटा डेफिनेटली ओटे सेट अप्रोमिस इन कोंट्राकर रहिवा गांवे आशय पढ़िवा अप्रोप्रीयेशन अअप पैंमेंट्स आप्रोप्रार पैंमेंट कौल आमें बुज़िवाँ सिंपल जदी बुजिवाँ सिप्र्कार अज्च्ट्मेंट बाया अप्लिकेशन आप मनी टुआ ग several debt outstanding, so where there are several debt outstanding from one person to another and certain payment is made by the debtor and such payment is insufficient to satisfy whole debt the order in which the debt are satisfied is known as appropriation of payment okay, something that is the outstanding debts yeah, the interest of the debtor is being created as the debtor is being created there was a debtor on the debtor which was the most part of the debtor the debtor is being saved by the debtor and it's still the amount of debt that is being applied to the debtor if the debtor is the most important part of the debtor we can make the debtor that the debtor will get there कर दब देफ्ट को सटिस्ट्ट्राय कर या पाई जो सेवरेल देफ्ट अची मैंने बूद नो को से देट सामिल अचे दी ओन और मोग अधर परसंग इन्वाल इन वाल इन वाल इन आपकेस्ट आपको अप्रोप्रियेट कर दब तो सेही प्रोसीजियर को हिंख लोगी अप्र को जी वेरे देटर owing several distinct depth to one person makes a payment to him either with expressed intimation or under circumstances implying that the payment is to be applied to the discharge of some particular depth the payment if accepted must be applied accordingly नोके एक्चाम्कुरा एासिवा ए ओ सिन्धाम क्योदाब एंग दांग बा म्रेशन और रहा पीज खॐएए ऑफ परेशन है युू भीजिए एढगे की प्रोमिजरी नूट तमने डेटर जिये सिये जने ही लोकोठारू बहुत गुडे अलगा अलगा प्रकाररा डेप्ट आनी छी तो इन दाट केस ये फूनी पेब्मेंट करी बो तो एक्सप्रेसली इंटिमेशन दबो बट जूटू किछी टाइमती सर्कम्स्टांसेस आसुची जहाँ फड़ारू की सिये कुणसी कोटे पटिकुलर डेप्ट रू मुक्त है जाओ छी ओके तो सेटा ही एक्जाम्पूल रे मुझे दला जे एकू एबा एबी कू दबार थेला हजर टंका अना बैसिस आप प्रोमिजरी नोट प्रोमिजरी नोट रो डेट आसुची केवे ना फ़र्स्ट जून रे अब सी एबी कू रीपे को रूची जहाँ भी एमाउन बट मन अन्यों पोईसा सब नहीं थिला सिगुडा कुसे दो ना ही सो अन फ़र्स्ट जून एबी कू हजर टंका देदो ची सो पेमेंट आमें जुदी अपलाय करीवा ताहले बहुत घुडे जो से कू रूणा नहीं थिला बीठारू ता अभी तरू से कू रूणा देला सुझीला ना केबलो प्रोमिजरी नोट हिसा वेल जो रूणा ता थिला सारो 1000 रूपीज रो से से रूणारो इबे मुक्त हैला बाक्की जेत्ते सब रूणा ओची आज यूजुवल जेमिती डेप्ट थिला से बोलाय रोईबों ओके दिन अप्लिकेशन आप पेमेंट वाइब तो भी पेमेंट दोची डेटर शेटको इंडिकेट कोरनी जेसे कोवूट प्रकार डेप टको सुझी जेसे बढ़या केस हुची शेक्शन 60 where the debtor has omitted to intimate and there are no other circumstances indicating to which debt payment is to be applied बुझी होची तमने जोने क्रेडिटर जोने debtor जोने क्रेडिटर धरू बहुत उड़े अलगा-अलगा amount नेची और केवे 5,000 नेची, केवे 7,000 नेची केवे 1,000 नेची, केवे 10,000 नेची इवडे बहुत उड़े amount नेची बट कोई पोई साथा रपेमेंट कुरूची सेटा जोनानाई बस इमती गोटे रैंडमली किछी पोई साथा दोची तार इफेक्ट कौन होगा तो वेर देटर हास omitted to intimate and there are no other circumstances indicating to which debt the payment is to be applied the creditor may apply it at his discretion to any lawful debt actually due and payable to him from the debtor so whether recovery is or is not barred by the law in force for the time being as to the limitation of suit ता मनें एमती भाविनावा धोरिन्यावटे ग्रेडिटर फर्स्ट जून दे कोणोसी डेटर को देई थला 5000 रुपीज आण जुलाई मंतर देई थला 10,000 रुपीज अक्टूबर मंतर देई थला 15,000 रुपीज आउ एब्बे डेटर डेटर मास रे एमती डेटर आशी कि ताकू 5000 रुपीज दो ची ताहले आमें कोण बुझीवा से कोव डेटर को सुझीला बुझीवा तो ये केस रे जोदी किछी डेटर कोहिला नाई कोव डेटर को से सुझीवा ताले डाप पियोली अबे डिकार सुझीवा आओ तो ये जेही अमांट गो रखी नवा ओके application of payment where neither party appropriates by law section 61 where neither party makes any appropriation the payment shall be applied in discharge of the debt in order of the time मने नाई debtor किछी कोहिला appropriation के मिती हाओ ना क्रेडिटर किछी कोहिला appropriation of payment के मिती हाओ ताले से भड़ी केसरे आमें जो डेप्ट को डिस्चार्ज करीबा, को भड़ी आ करीबा, को रूल अपलाए हबो, ना रूल अपलाए हबो टाइम रो, ओके, मने जिमती टाइम हिसा आपरे मुखोईली, जून रेके जने पोईसा नहीं थेला, जुलाई रेके पोईसा नहीं ताले जदी बेव शुजी बारा पाले या जिवह, ताले इन दाट केसरे आमेए कोड़ागो टाइम बेशिस रे नोबा, टाइम टको नोन वा, अगे लेडे जून नढय थे नहीं थेला, जून पोईसा डागे दो, जूलाई मंसर नहीं थेला, तो जूलाई पोईसार ताप कोई दाऊंची बोतर कोई ची उटाइ आक्ट ची limit Asian Act लिम्मिटेशन आक्ट हिसाब रे protective suit पाई application फाई appeal पाई कोटे समय सिमा निर्धारितं कराजी इसे समय सिमा हिसाब रेकotics अगाल हुची किर्फर केस योदी पोई सा नहीं ची कहाँ ठरों माला Deft-र केस डेफ-र कॉंट्राइट किछी तो तार भी समय सिमा अची तार मुं कही रहुँजी तार समय सिमा हुँजी तीनी वर्स तीनी वर्स भी तर जदी आपनुको कही भी तार लास्ट पेमेंट भी देला नी कि फरस्ट पार्टर भी पेमेंट देला नी तीनी वर्स भी देला तमी ज़तानार केस कोलोनी की स्कमूग पईसा देला नहीं तल ले इन दाट केस अटा हूँ तम्में लोरे बा कोट र जाईकरी सूफाइल कोरी पारीबो नहीं कहें की ना सेट्ट वड़े बाड़ बाई लो ही जाईती हूँ बाड़ बाई लो मतलब तरह टाइम पिरियोड सोरी गला एब नियुक्निक तरह बाई फिकासरश कोरीज्थ नियुक्निक पुर्श करीजल। इंट्रेस्ट अमाउंट मिसी करी ओच्छी ताहले एमाउंट जदी इंसफिशेंट हो थुबो और जेत्त वड़े डेटरटा सुदुथवो डेप्ट तापर सेती की पोईशा ना ही तोसे अप्रोपिशेंट हो थुबो ताहले को भळे तको आमें अप्रोपिरेट कोरीबा त आमें तको इंट्रेस्ट अज वेल अज प्रिंसिपल दूइटा जयको अमाउंट रे अप्रोपिरेट कोरीबा तो देन दो ओडिनेरी रूल उड़ बी दाग मनी पेड शुद बी अप्रोपिरेटर फर्स्ट तुवर्ड द इंट्रेस्ट अन देन देन रेसिडियू इफ ए बी अप्रोपिरेशन करा जिवना अग्ग सुझा जिवन इंट्रेस्ट ता पर जोदी किछी बोलीला अप्रोपिरेशन करला पर बोलीला तेब्बे जाए कि सड़ा प्रिंसिपल अमाउंट को जिवन ओके कॉंट्राक्ट विज निल नौट भी परफोर्म एम्थी कॉंट्राक्ट जोड़ा परफोर्म करीवारो अवशकता नहीं सो इपार्टी mutually agree to substitute the original contract by a new contract or recent or alterate section 262 मने पार्टी जो दीम दूजण परसपर मिसी किरी कोणसी contract जोड़ा original contract थेला original contract बदल अरे नुआ contract दियारी कोले किमबा ताकु cancel कोर देले किमबा ताकु change कोर देले ताहले जो भड़े आ पूरबरो contract है जला तकु पूरा करीवा आओ दरका नहीं ठीक से इवड़ा आउगोट कोजी ये प्रोमिसी dispenses with और रेमिट होली और पार्टली और एफ्टेंज और टाइम और accept any satisfaction for aid section 63 प्रोमिसी ही नीजे तोदी होली हो की पार्टली हो टाइम ही सबर की acceptance ही सबर किछी भी छाड़ कर दोची ताहले भी आओ पफॉर्म करीवा दरकान नहीं से contract उपरे ठीक से बड़ा आओ गोटे section 64 कोण कोजी if the person at whose option the contract is wordable रसे नेट तमने contract अमिजान चे wordable contract आमें पड़ी साथ चे तोनों जो person पाखर option थीवा wordable contract रो ये ही नीजे तोदी से contract को cancel कर दोला ताहले भी आओ contract पफॉर्म करीवा दरकान नहीं then section 65 obligation of person who has received advantage under word agreement or contract that becomes void section 65 कोण सेम्तिया contract जोथरे कोण सी पाटी को advantage मिली जाइची word agreement रो आओ contract इसल बाइड है जाओची ताहले भी आओ contract फुल्फिल करीवा दरकान नहीं ठीक से बड़ा आओटे section 66 mode of communication revoking recession of voidable contract yes कोण सी mode of communication किमबा recession कुछ दिया में revoke करुचे that to voidable contract रो ताहले भी ताको पफॉर्म करीवा दरकान नहीं ठीक से बड़ा कोण सी प्रामिजी जदी neglect करुची किमबा refuse करुची promise or reasonable facility कु ताहले भी आओ performance करीवा दरकान नहीं section 67 कोची तो एब ताको आओ detail लेपोण दबा contract which need not be performed effect of novation, rescission and alteration of contract section 62 if the parties to a contract agree to substitute a new contract for it or to rescind or to rescind or alter it so original contract need not be performed okay जो बड़ा contract है इतला से contract को original contract को जदी कुण सी new contract substitute करुची किमबा recent करुची किमबा alter करुची ताहले original contract जोड़ा है इतला सटाओ perform करीवा दरकान नहीं okay so example a owes money to b under a contract it is agreed between a, b and c that b shall henceforth accept c as its debtor instead of a the old debt of a to b is at end and a new debt from c to b has been contracted okay so ये case रे हेज़ी कोण a कु रीपे कोरी बारतिला मनी b कु कु कॉंट्राक्ट रितला तांक भीतरे तो a पोईसाद बारतिला b but similar contract कोले agreement कोले a, b आउ c वितरे जे एब्बेट हरू b a पोदलरे c कु तार डेटर हिसाबरे अक्सेप्ट कोरू तो ये case रे आउ a कु कु कॉंट्राक्ट पोफर्म करी बारतिला जेखर नाहिं कि ना old contract बारतिला रेवे नुअ कॉंट्राक्ट कोट्राक्ट रितला तांक बारतिला कोज प्रतिक्ट प्रमीने तर्पिक्ट प्रम सी तपकर अछि ऑप्शिन्स शी ते तो दिच्छा हैं होँख किमपाब प्रेंच ली हो एक्स प्रमीस रोप पॉपर्पोमन्स रोप से डिस्पेंस करे दे पारिगो ओके यहीं को जी, every promise जी में dispense with or remit wholly or impart the performance of the promise made to him और में extend the time for such performance, yes, performance रो समय सिमा को भी से extend कोरी परे किम बात अको जोटा भी ठीक लागो थो बो, से से अको भी accept कोरी परे एक्जाम्पल को मैं हमें आस जीवा, A promises to paint a picture for B, B afterwards forward him to do so, A is no longer bound to perform the promise ता मनें A promise कर दिला से B पाइं कोड़ा picture paint करी बाँ, किन्दो पर्चरे B A को मना कतर नहीं बापा मरो दरका नहीं तरह picture paint करी बाँ तो ये केसरा आओ, A आओ, oblige नहीं है, तो promise टा से करी दिला, जैसे B पाइं वोड़ा picture paint करी तब सेरा आओ, आप शकता नहीं, because promise ही नीजे ही मना कर दला performance नहीं, ओके एवे आमें आस जीवा, Consequences of Resession of Voidable Contract, Section 64 तो कोण Consequences हबो, तो ठीक सही बड़ा, जो कोण सी Voidable Contract, जो Voidable Contract को कही भी जदी Cancel कर दला, Resession कर दला तल इन दाट केस, जो Other Party रहिला, से Other Party को Contract को Perform करी वारा आपशकता नहीं, ओके और पार्टिज ये भी Resend कोला, Voidable कोला से Contract को, से जदी किछी भी Benefits से Contract रो उठेई थीवो तल इन दाट केस, ये Benefit को ताको वापश करी बग पोड़ीवो, Restore करी बग पोड़ीवो, ओके जो पर्षन धरूस ये Benefit उठेई थीवो, बार जो पार्टि धरूस ये Benefit उठेई थीवो Obligational person who has received advantages, संदर Void Agreement, और Contract that become Void Section 65 So Section 65 विसाबर कोची, जदी एमिति कोण से Agreement, जो डपच्छर डिस्कावर होची जेसे Agreement आप वाइड और से Void Agreement रो, जदी कही भी पार्टी किछी भी आडवांटेज पाई थीवे, तहाले तो आसपर लो से आडवांटेज को तको रिस्टोर करे आप पड़ेवो, फेरी बग पोड़ीवो जदी फेर हो नहीं से बड़ी बेनिफेट, तहले इन दाट केस कमपेंसेशन करिवा पोड़ीवो, ओके, तो कमपेंसेशन करिवा पोड़ीवो, जहां भी बेनिफेट से पाई थीवो एक्जाम्पन को अशिवा, A, B, A pays B, 1000 in consideration for B's promise to marry C, A's daughter, C is dead at the time of the promise, the agreement is void, but B must repay A the 1000 rupees, so A कहिति लाज, जैसे B को 1000 दाबाज consideration, जदी B, C को marriage करे, C हो जी A रो डाटर बट, जद वड़े promise को रागोला, सेत वड़े, C is dead, होला, मने से promise time is C is dead, so A, जो 1000 rupees B को देई थिला, आज consideration, जहां तू, आमरा subject matter रहीं ड़े थे जाऊची, तो agreement is void now, but जो benefit पाई थिला, A, जो benefit पाई थिला, B, A हरू, मने 1000 rupees पाई थिला, सेत को B को, एबे रीपे कोरी बाग पाई थिला, जो एको, तमने 1000 rupees B, A बे एको रीपे कोरी बाग। Mode of communication or revoking, rescission of voidable contract, section 66 So, the rescission of a voidable contract may be communicated or revoked in the same manner and subject to the same rule as applied to the communication of revocation of a proposal तामने कोण सेमिती contract को जदी तमे cancel करूच, rescission करूच, ताहले जथा सिग्र, तमको communicate कर दवाग पड़ोगर, जोने इजवाग को पड़िवो Same manner रे जविती कुहा जाईती वास पर rules, आउ तमको revocation भी जदी में करेच, ताहले भी proposal भी जदी करेच, ताको भी तमको communication or communicate खरीवा को पड़िवो Effect of Neglect of Promise to Afford Promisor Reasonable Facilities for Performance section 67, कोची कही भी जदी प्रमीजी नेगलेट करे, refuse करे, मन जो भी प्रमीज है जला, जो प्रमीजी सबरे, जो प्रमीजी जो प्रमीजर कुस्चु बिदा, सबुर रिजनाबल फैसिलेटी जो गे जबर जला, ताको जदी प्रमीजी नेगलेट करे, कि जबर refuse करे, तहला ताहर movement effect का रोप, तला, इन जा द्केस प्रमीजर इसेज चुच बदे उप्रमेजर कुचु तो अमेब एकस्क्यूज करतु बाल, जदी बही इनकेस किसी नेगलेट हो जी refuse ताल इन दाट केस प्रोमिजर एवे एक्सक्यूसे जिवा, example को शिवा, A contract with B to repair B's house, B neglect and refuse to point out to A, the places in which his house requires repair, A is excuse for the non-performance for the non-performance of the contract if it is caused by such neglect or refusal, तामने ये कॉंट्राक्टर हीची कोणो ना A कॉंट्राक्ट कोरची B सोई तो जिसे B रो घर को रिपेर कर दबो बट B A को जोजो जगरे ता घर रो रिपेरमेंट दर कर से A को सहाज्य कोरणी की जोणो उना इसे भी सरे तो ये केस रे जग्दी किछी भी नन पर्फोर्मांस होजी कॉंट्राक्टर A को आमें दाई करिबा ना हीँए A is excuse for non-performance of the contract if it is caused by such neglect or refusal by B okay with this आमर पर्फोर्मांस of contract शाजाई जी I hope so मने बुझपात पर जहार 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 भी डाउठ अभा so मने comment box जा सी comment करी पा रहा and नदी वीडियो टीब हो लाइला then please like share and subscribe to my channel thank you